Hello friends, welcome back to my channel targetmns, Targeting MNS 2022. So January current affairs awaited video, okay. तो ये पार्ट वन है, इसमें मैंने आपको 15 टू 20 डेज़ के, अ, Current Affairs cover करवाए क्योंकि बहुत लेंदी वीडियो हो जाता। इसमें अराउंड 50 एम सी क्यूज़ है, ठीक है, 50 प्लस क्वेश्चन है, वन लाइनर के फॉर्म में प्रोवाइड किया है because इस पर टेस्ट नहीं ले सकते ना, ये तो अभी नया है, आपको लर्न भी नहीं है, तो इसमें मैंने आपको ऑप्शंस प्रोवाइड नहीं किए, डायरेक्टली आंसर्स के साथ प्रोवाइड किया है। So without wasting any time start करते हैं। पहला क्वेश्चन है, Kazakhstan has scrapped death penalty. What is the capital of Kazakhstan? Kazakhstan की कैपिटल ये स्टैटिक है, बट इस पे करंट क्या है कि कजाकिस्तान ने अभी जो डेथ पेनल्टी फांसी की सज़ा है उसे ख़त्म कर दिया है। मतलब इन्होंने पहले भी ख़त्म किया था बट प्रॉपरली इसे इम्प्लीमेंट नहीं कर पाए थे। बहुत जगहों पे तभी भी फांसी की सज़ा सुनाई जा रही थी, बट अब इसे कम्प्लीटली you know implement कर दिया गया है। कजाकिस्तान में डेथ पेनल्टी को हटा दिया गया है। कैपिटल पूछा है तो कैपिटल हो जाएगा नूर सुल्तान, ठीक है। Next, Maitri Setu will connect with state of India to Bangladesh. Maitri Setu India and Bangladesh के बीच में बनाया जा रहा है फॉर कनेक्टिविटी। सो, कौन से ऐसे स्टेट से उस, अ, सेतु को बनाया जा रहा है, मैत्री सेतु को? So answer will be Tripura. Tripura से बांग्लादेश के बीच का कनेक्शन होगा इंडिया एंड बांग्लादेश में, that is Maitri Setu. And ये कौन से नदी के ऊपर बनाया जा रहा है? फेनी रिवर के ऊपर बनाया जा रहा है। कहाँ बनाया जा रहा है? Feni river. Next, Kochi Mangaluru natural gas pipeline will be inaugurated by. Kochi Mangaluru natural gas pipeline है, इसे किसने इनॉग्रेट किया था? इसको Narendra Modi, our honourable prime minister ने इसे इनॉग्रेट किया था, ठीक है। कोची जो है इसको हम लोग गिफ्ट सिटी के नाम से भी जानते हैं, ठीक है। कोची को हम लोग गिफ्ट सिटी के नाम से भी जानते हैं। एंड केरला एंड कर्नाटका को कनेक्ट करता है कोची, ठीक है। Kerala and Karnataka connects. Okay, next, which state has introduced Kisan Kalyan Mission? Kisan Kalyan Mission कौन से स्टेट ने लॉन्च किया था? So Uttar Pradesh will be the answer. As हम, हम जानते हैं कि किसान आजकल फार्मर्स बहुत ज़्यादा हॉट टॉपिक है हमारे कंट्री में, एंड हर, अ, जो मेन जो है हमारे सेंट्रल गवर्नमेंट, उन्होंने किसान के लिए उस काम करने के लिए किसानों पे बहुत ऐसी स्कीम्स लॉन्च की है, एंड उन्होंने स्टेट गवर्नमेंट्स को भी बोला है कि वो बहुत सारी स्कीम्स लॉन्च करें। So one of them Kisan Kalyan Mission, Uttar Pradesh will be the answer. Okay, बाकी नेक्स्ट आगे मूव करते हैं। Which country to host the co chair of Asia protected areas partnership? कौन सी ऐसी कंट्री है जो होस्ट कर रही है एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप? तो India will be the answer. India कर रही है इसको इस बार होस्ट। एंड ये जो है ये किसके द्वारा ऑर्गेनाइज किया जाता है एशिया प्रोटेक्टेड एरियाज पार्टनरशिप? ये आई you C के द्वारा IUCN के द्वारा इसे ऑर्गेनाइज किया जाता है। IUCN का हेडक्वार्टर कहाँ है? IUCN का हेडक्वार्टर ग्लैंड में है, ग्लैंड आपका स्विट्जरलैंड में पड़ता है, ठीक है। Next, who has become the first female chairperson of SAIL, Steel Authority of India? SAIL की जो पहली फीमेल चेयरपर्सन बनी है वो कौन है? So the option, the answer is Soma Mondal. क्या होगा इसका answer? Soma Mondal. Next is Digital Payment Index 2021 unveils by. Digital Payment Index 2021 किसने रिलीज़ किया है? तो Reserve Bank of India RBI के द्वारा रिलीज आउट किया गया है, अनएवल्स किया गया है। एंड आरबीआई के अभी करंट में कौन है हेड आरबीआई के? Reserve Bank of India, that is Shaktikanta Das. कौन है? Shaktikanta Das. Next, who has won Dada Saheb Phalke award south 2020? तो अगर साउथ का यहाँ पे पूछा गया, इस बात का ध्यान देंगे तो साउथ में धनुष जो है एक फेमस एक्टर है, इन्होंने दादा साहेब फाल्के अवार्ड को जीता है। International Braille Day is observed on, International Braille Day कब सेलिब्रेट किया जाता है? Fourth January will be the answer. Second edition of Khelo India Winter Games to be organised at which place? Khelo India Winter Games पूछा गया है, वो कहाँ हो रहा है? तो खेलो इंडिया विंटर गेम्स का सेकंड एडिशन होगा एंड जम्मू एंड कश्मीर में होगा। जम्मू कश्मीर में कहाँ? गुलमर्ग में। तो गुलमर्ग में आपको पता है इग्लू देखने को मिलता है, इग्लू कैफे गुलमर्ग में फेमस है, याद रखेंगे। And skiing city, skiing city of India किसे कहा जाता है? गुलमर्ग को ही कहा जाता है स्काइंग सिटी ऑफ इंडिया। अच्छा, खेलो इंडिया विंटर गेम्स की बात की तो Jammu and Kashmir, Khelo India University Games की बात करेंगे तो Karnataka, and Khelo India Games की बात करेंगे तो हरियाणा, ठीक है। ये तीनों अलग-अलग चीज़ें, इसे ध्यान रखेंगे। Next, which country has passed Malala Yousafzai Scholarship Act for Pakistani women? Important question. Malala Yousafzai जो है ये पाकिस्तानी एक्टिविस्ट हैं एंड इनके नाम से एक स्कॉलरशिप एक्ट कौन सी कंट्री ने दिया है for Pakistani womens? So USA, America, Joe Biden, इन्होंने ये स्कॉलरशिप एक्ट को पास किया है। Next, Colonel Narendra Kumar passed away recently. Colonel Narendra Kumar जो थे ये अभी रिसेंटली इनका हाल ही में निधन हो गया। ये क्या थे? He was, क्या थे वो प्रोफेशन से? तो वो माउंटेनियर थे, ठीक है, चढ़ाई करते थे, माउंटेनियर थे। Next, which state government declares rupees 2.5 lakh award for marriage with person with disabilities? ऐसा कहा गया स्टेट गवर्नमेंट के द्वारा कि अगर आप किसी you know person with disabilities के साथ जो हो, अगर आप उससे शादी करते हैं तो आपको 2.5 लाख का अवार्ड दिया जाएगा। तो ये बात उड़ीसा में कही गई है। उड़ीसा के सीएम कौन है? नवीन पटनायक। अभी रिसेंट नवीन पटनायक जी है उड़ीसा के सीएम, तो उन्होंने ये बात कही है।
उड़ीसा रिलेटेड स्टैटिक देखें तो पहला फायर पार्क जो है इंडिया का वो कहाँ है? उड़ीसा में है। पहला फायर पार्क आपको कहाँ देखने को मिलेगा? उड़ीसा में देखने को मिलेगा। नेक्स्ट मूव करते हैं। Who has been appointed as a Kerala's youngest panchayat president? Kerala की youngest panchayat president that is Reshma Mariam Roy. एक तो फीमेल है, ऊपर से यंगेस्ट है, तो this question you know very important, Reshma Mariam Roy. Next, which country prime minister has cancelled Republic Day 2021 visit to India? So Republic Day में उन्हें बुलाया गया था, कौन से प्राइम मिनिस्टर को, कौन से कंट्री के जिन्होंने कैंसिल कर दिया? So UK will be the answer. UK के, सो यूके के जो, अ, प्राइम मिनिस्टर बोरिस जॉनसन, इन्हें बुलाया गया था as guest. Okay, next, new school bag policy 2020 released by, नया स्कूल बैग देने का पॉलिसी कब से, अ, किसने रिलीज़ किया है? एनसीईआरटी के द्वारा, national council educational research training, ठीक है, इनके द्वारा इन्हें इसे लॉन्च किया गया है new school bag policy. Next, in which city Assam Rifles Public School is located which has became the first sports school announced under the Khelo India scheme in the North East region? ठीक है, तो खेलो इंडिया स्कीम के अंदर में इन्हें पहला स्पोर्ट्स स्कूल अनाउंस किया गया है असम राइफल्स पब्लिक स्कूल। कहाँ है ये? शिलोंग में, ठीक है। एंड शिलोंग किसकी कैपिटल है? कमेंट में बताएँगे शिलोंग किसकी कैपिटल है, कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइएगा। Next, which state has launched pad scheme, launch pad scheme to make youth self reliant? कौन से स्टेट ने लॉन्च किया है लॉन्च पैड स्कीम? ठीक है, so the answer is Madhya Pradesh. And ये लॉन्च पैड स्कीम किसके लिए है? For youth, important, Madhya Pradesh. Madhya Pradesh का स्टैटिक आपको याद रखना है कि वहाँ पे सबसे ज़्यादा नेशनल पार्क्स मध्य प्रदेश में ही है, जैसे कि Kanha national park, Van Vihar national park, Pench national park, या फिर वी कैन से और भी बहुत सारे को, कुनो नेशनल पार्क, ठीक है, फॉसिल नेशनल पार्क, ये सारे आपको मध्य प्रदेश में देखने को मिलते हैं, ठीक है। Next, who has been elected as president of All India Chess Federation? All India Chess Federation के जो अभी हाल ही में प्रेसिडेंट किसे इलेक्ट किया गया है? तो Sanjay Kapoor will be the answer. Answer क्या है? Sanjay Kapoor has been elected as a president of All India Chess Federation. Next, World Day of War Orphans Day is observed on. World Day of War Orphans कब सेलिब्रेट किया जाता है? तो सिक्स्थ जनवरी को सेलिब्रेट किया जाता है। कब? Sixth January. Next, Marathi journalism day celebrated across Maharashtra, कौन से डे को? ये भी सिक्स्थ जनवरी। तो दो चीज़ें हमने देखी सिक्स जनवरी को, एक हमने देखा World Day of War Orphans Day and एक मराठी जर्नलिज्म डे, दोनों सिक्स्थ जनवरी को, ठीक है। जनवरी में इंपॉर्टेंट डेज भी आते हैं, जैसे कि हमने देखा फिफ्टींथ जनवरी इंपॉर्टेंट होता है, ये आपका आर्मी डे सेलिब्रेट करते हैं, ठीक है।
फोर्टीन जो होता है, फोर्टीन जनवरी वो वेटरन्स डे होता है। Next, India with which country successfully tested a medium range surface air to missile, air missile air defence system. ठीक है, इंडिया ने कौन से कंट्री के साथ टेस्ट किया है मीडियम रेंज का surface to air missile defence system? तो इसराइल के साथ किया है। एंड इसराइल के साथ अभी इम्पॉर्टेंट ये देखा हमने कि thirty years of friendship complete हो गया है हमारा इंडिया का इसराइल के साथ। Next, in which state Arundhati and Maitri aim to provide monetary benefits to brides. जो ब्राइड्स होती हैं, दुल्हन जो होती हैं, उनके लिए ये दोनों स्कीम्स है अरुंधति एंड मैत्री, ठीक है, ताकि वो उन्हें मॉनेटरी और we can say पैसे ऐसे प्रोवाइड करा सके दुल्हन को। तो ऐसी कौन सी स्टेट है? That answer will be Karnataka. Answer क्या है? Karnataka. Important. Arup Kumar Goswami is appointed as a chief justice of which high court? Arup Kumar Goswami को अभी हाल ही में अपॉइंट किया गया है कहाँ के सीजे के रूप में, ठीक है, चीफ जस्टिस के रूप में, कौन से high court? Andhra Pradesh will be the answer. क्या है answer? Andhra Pradesh. Next, government to form committee to protect culture, land and language for which state और यूनियन टेरिटरी? गवर्नमेंट जो है इंडिया की वो कमिटी बना रही है कि कल्चर, लैंड एंड लैंग्वेज जो है प्रोटेक्ट किया जा सके कौन से स्टेट और यूटी का। So answer will be Ladakh, option Ladakh will be the answer. Who has launched a new book by a Bradman museum? ठीक है, ब्रैडमैन म्यूजियम नाम से बुक किसने लॉन्च किया है? रवि शास्त्री। कौन है? Ravi Shastri. Next, who has become the first women to officiate in a men's test match cricket as the fourth और रिजर्व अंपायर? ठीक है, तो पहली ऐसी वुमेन है जिन्हें मेंस टेस्ट मैच क्रिकेट में वुमेन उन्हें फोर्थ एम्पायर बनाया गया है। तो Claire Polosak will be the answer. Claire Polosak has become the first women to officiate in a men's test match cricket as the fourth umpire. Next, Fateh one missile is tested fired by. Fateh one missile किसने टेस्ट किया है? Pakistan. Pakistan will be the correct. Next, in which state Satark Nagrik mobile app launched recently? Satark Nagrik mobile app कौन से स्टेट में लॉन्च किया गया है? So the right answer is Jammu and Kashmir. Right answer Jammu and Kashmir, important. Which country to chair UNSC's Counter Terrorism Committee in 2022? ठीक है, तो यूएनएससी काउंटर टेररिज्म कमेटी 2022 में कौन सी कंट्री इसे चेयर करेगी और वी कैन से हेड करेगी? सो इंडिया इस बार इसे हेड करने वाली है। Next, who is the author of the book right under our nose? Right under our nose के ऑथर कौन है? आर गिरिधरन। ये अभी जनवरी में ही रिलीज हुई है, तो R Giridharan will be the answer. Kutchi lemon festival is celebrated in which of the following state of India?
कच्ची लेमन फेस्टिवल कौन से इंडियन स्टेट में सेलिब्रेट किया जाता है? मणिपुर। मणिपुर में। और स्टार्टिंग में इंपॉर्टेंट क्या है? जीआई टैग, ठीक है। यहाँ पे ब्लैक राइस जो है, ब्लैक राइस, ठीक है, ब्लैक राइस को जीआई टैग मिला हुआ है मणिपुर में। जीआई टैग रिलेटेड बात करें तो सबसे ज़्यादा जीआई टैग कौन से स्टेट को मिला है? कर्नाटका को अभी तक सबसे ज़्यादा जीआई टैग्स मिल चुके हैं। एंड जीआई टैग जो हमसे मिलता है वो सेंटर कहाँ पे है? तो चेन्नई में है वो सेंटर जहाँ से जीआई टैग मिलता है। अच्छा, अभी नया जो जीआई टैग मिला है जुडिमा राइस, ठीक है, जुडिमा राइस जो है, जुडिमा राइस वाइन, जुडिमा राइस की वाइन बनती है और उसे हम टू टू थ्री मंथ्स तक स्टोर कर सकते हैं। ये इसका जीआई टैग किसको मिला है? असम को इसका जीआई टैग मिला है। Next, which state has finished first out of 26 states and union territories in the Indian India Skills 2021 national competition with 51 medals? Important question है, कौन से स्टेट ने या फिर यूनियन टेरिटरी में इंडियन स्किल्स 2021 में टोटल 51 मेडल्स जीते हैं? Orissa, Orissa will be the answer, ठीक है, Orissa will be the answer. Next, who has been appointed as, अच्छा उड़ीसा में जो स्टैटिक में याद रखने वाली चीज़ें हैं that is Birsa Munda hockey stadium अभी वहाँ बनने जा रहा है, सबसे बड़ा हॉकी स्टेडियम। गरिमा योजना इम्पॉर्टेंट है उड़ीसा से, और एक और कालिया योजना ये भी इम्पॉर्टेंट है उड़ीसा से। Next, who has been appointed as chairman of the ICHR, that is Indian Council of Historical Research. यहाँ पे अभी चेयरमैन हाल ही में किसे अपॉइंट किया गया है? रघुवेंद्र तनवर। किसे अपॉइंट किया गया है? रघुवेंद्र तनवर जी को अपॉइंट किया गया है। Next question, who has been named the captain of Indian squad at the Women's Hockey Asia Cup 2022 to be held in Muscat, Oman? अभी कैप्टन किससे बनाया गया है India women hockey Asian cup के लिए? ठीक है, तो सविता पुनिया। और ये कहाँ होने वाला है? मस्कट ओमान में होने वाला है, ये भी इम्पोर्टेंट पॉइंट है। On which of the following date Indian Armed Force Veterans Day, मैंने आपको बताया 14 जनवरी वेटरन्स डे एंड 15 जनवरी बात करें तो army day. Next, Prime Minister Narendra Modi has inaugurated MSME technology centre in, कहाँ एमएसएमई टेक्नोलॉजी कहाँ लॉन्च किया है? Puducherry will be the answer. Next, India's oldest sloth bear named Gulabo. Gulabo India की सबसे पुरानी स्लॉथ बियर, अराउंड 40 इयर्स इसकी एज हो गई थी, ठीक है। एंड ये डाइड, ये मर गई वन विहार नेशनल पार्क में। तो आपको बताना है वन विहार नेशनल पार्क कहाँ सिचुएटेड है? Madhya Pradesh will be the answer, Madhya Pradesh में। फिर कुनो नेशनल पार्क जो है वो मध्य प्रदेश में, यहाँ पे अफ्रीकन चीते लाने वाले हैं, अफ्रीकन चीते आने वाले हैं कहाँ? कुनो नेशनल पार्क में। कान्हा नेशनल पार्क यहाँ पे नाइट सफारी स्टार्ट हुई है, ये भी आपके मध्य प्रदेश में है। फॉसिल नेशनल पार्क बता दिया, ठीक है। अच्छा, कौन सा ऐसा स्टेट है जहाँ पे एक भी नेशनल पार्क आपको नहीं मिलेगा? एक भी नेशनल पार्क आपको नहीं मिलेगा। तो आंसर इज़ पंजाब। पंजाब में एक भी नेशनल पार्क नहीं है। अच्छा, बिहार ऐसा स्टेट बनने वाला है जहाँ पर दो टाइगर रिजर्व होने वाले हैं, बिहार में दो टाइगर रिजर्व होने वाले हैं। अच्छा, पीलीभीत टाइगर रिजर्व की बात करें तो पीलीभीत टाइगर रिजर्व जो है इसे अवार्ड भी मिला था टू इंटू टाइगर रिजर्व का, क्योंकि यहाँ पे एक साल में टाइगर की जो पॉपुलेशन है डबल हो गई थी। पीलीभीत टाइगर रिजर्व कहाँ है? ये आपको उत्तर प्रदेश में देखने को मिलता है। तो ये सारे इंपॉर्टेंट पॉइंट्स हैं। आगे चलते हैं। Supreme Court has appointed high level committee to look into the alleged security breach of Prime Minister's Punjab visit, who has been appointed as the chairperson of this committee. अभी हमने देखा था क्या सिचुएशन हो गई थी, पंजाब विजिट नहीं कर पाए थे हमारे प्राइम मिनिस्टर, तो इसके लिए पूरी कमेटी बनाई गई, हाई लेवल कमेटी। इसे किसने अपॉइंट किया है इसको चेयरपर्सन के तौर पे, ठीक है। चेयरपर्सन कौन है? तो इंदु ले, अ, Malhotra, Indu Malhotra will be the answer. ये चेयरपर्सन बनी है कहाँ की? High level committee to look into alleged security breach of Prime Minister Punjab visit. Next, Ministry of Civil Aviation will establish India का पहला एवर हेली हब कौन सी सिटी को, ठीक है। तो इंडिया का पहला हेली हब कौन सी सिटी को एस्टैब्लिश किया जाएगा? गुरुग्राम। गुरुग्राम कहाँ है? हरियाणा में आपके पड़ेगा गुरुग्राम। यहाँ पे नेशनल पार्क गुरुग्राम में आपको सुल्तानपुर नेशनल पार्क देखने को मिलेगा, सुल्तानपुर नेशनल पार्क हरियाणा में, ठीक है। अभी इसे हाल ही में रामसर साइट में ऐड किया गया है, इसलिए इम्पोर्टेंट है। गुरुग्राम में आपको इंटरनेशनल सोलर अलायंस, ठीक है, इसका भी हेडक्वार्टर देखने को मिलता है। Name the new initiative launched by the Railway Protection Force, that is RPF, of the Western Railway Zone of Indian Railways to help railway passengers get back their lost luggage. Luggage खो जाता है रेलवे पैसेंजर्स का तो मिल जाए, इसीलिए एक पोर्टल और we can say initiative launch किया गया, उसका नाम क्या है? मिशन अमानत, ठीक है। तो अच्छा, बात करते हैं जोन्स की, तो टोटल कितने इंडियन के रेलवे जोन्स है? टोटल 18 रेलवे जोन्स है इंडियन के, ये पूछा जाता है। अच्छा, अभी जो हाल ही में इंडियन जोन जोड़ा गया दैट इज़ वाइजैग, विशाखापट्टनम को जोड़ा गया है। विशाखापट्टनम एक ऐसा पर्टिकुलर रेलवे स्टेशन है जहाँ पे आपको क्या देखने को मिलेगा, जहाँ पे आपको गेमिंग जोन भी देखने को मिलता है, ठीक है। Next, who has been appointed as the tenth chairman of ISRO, ठीक है। तो अभी आपको पता है के सिवन थे, ये जो थे इनका एक साल का टेन्योर बढ़ा दिया गया था, बट ये फोर्टीन को, फोर्टीन जनवरी को इनकी रिटायरमेंट हो गई है। ये नाइन्थ चेयरमैन थे। अब जो टेंथ चेयरमैन अभी रिसेंटली जिन्हें, अ, अपॉइंट किया गया उनका नाम क्या है? एस सोमनाथ। क्या नाम है? S Somanath. Next, which bank has, which bank has been named as the best private bank, best private bank in India at the Global Private Banking Award 2021? So Global Private Banking Award 2021 में बेस्ट प्राइवेट बैंक कौन से इंडियन बैंक को दिया गया? तो H D F C bank को बेस्ट प्राइवेट बैंक का दर्जा दिया गया।
Next, which company has replaced Vivo as the title sponsor of Indian Premier League IPL for the 2022 and 23 seasons? तो अब वीवो पता है हम उस उतने टाइम से स्पॉन्सर कर रहा था आईपीएल को, बट 2022 और 23 में कौन करने वाला है? टाटा ग्रुप्स करने वाले हैं sponsor. Next, Dion Landauer passed away recently, ये कौन थे? ये एक एथलीट थे। बस आपको इसमें इतना ही जानना है कि ये एथलीट थे। Next, Alikhan Smailov has been appointed as new prime minister कौन से कंट्री के? तो ये अभी हाल ही में प्राइम मिनिस्टर बने हैं कहाँ के? कजाकिस्तान के। एंड कजाकिस्तान में मैंने आपको पहले क्वेश्चन में बताया कि डेथ पेनल्टी को स्क्रैप्ड कर दिया गया है, इसे ख़त्म कर दिया गया है, ठीक है। एंड इसका कैपिटल क्या हो जाएगा? Nur Sultan will be the capital. Next, what is the rank of India in the latest Henley Passport Index 2022? तो एक साल में चार बार आता है आपको हेनले पासपोर्ट क्वार्टरली देखने को मिलता है, हर तीन महीने पे आपको हेनले पासपोर्ट देखने को मिलता है। तो अभी जो आया है उसमें इंडिया की रैंकिंग कितनी आई है? एटी थर्ड नंबर पे इंडिया आया है, ठीक है। और किसने टॉप किया है यहाँ पे पूछा है, name the country which top the Henley Passport Index 2022। तो दो कंट्रीज है, सिंगापुर एंड जापान, इन्होंने टॉप किया है, ठीक है। Next question, who has been named as the next chief economist of IMF International Monetary Fund के नेक्स्ट चीफ इकोनॉमिस्ट कौन है? That is Pierre Olivier Gourinchas, ठीक है। अगर हम बात करें हेड कौन है अभी आईएमएफ के, तो क्रिस्टी क्रिस्टैलिना जॉर्जिवा, क्रिस्टैलिना जॉर्जिवा जो है अभी ये हेड है यहाँ पे, ठीक है। आगे मूव करते हैं, who won twelfth Bharat Ratna Doctor Ambedkar award 2022? Not very much important but it's okay. Harshali, Harshali Malhotra, इन्होंने जीता है twelfth Bharat Ratna Doctor Ambedkar award. Next, name the cricketer who won ICC player of the month award for December ये 2021। ये अवार्ड 2021 से ही स्टार्ट किया गया था कि हर मंथ हर एक क्रिकेटर को ICC player of the month का अवार्ड मिलेगा, ठीक है। तो दिसंबर मंथ में अजाज पटेल को ये अवार्ड मिला है। Next, which state and union territory will host Khelo India Games? ठीक है, खेलो इंडिया गेम्स बोला गया, यूनिवर्सिटी नहीं है। अगर खेलो इंडिया यूनिवर्सिटी गेम्स 2023 पूछा जाए तो यूनिवर्सिटी गेम्स जो है कर्नाटका लॉन्च, होस्ट करने वाला है, ठीक है। बट यहाँ पे खेलो इंडिया गेम्स की बात की गई है तो हरियाणा इसे होस्ट कर रहा है। Next, Indomitable, a working woman's note on life, work and leadership is autobiography of, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, बहुत स्टार मार्किंग, इसे जितने स्टार्स मार्क करो उतना कम। इनडोमिटेबल, ये जो ऑटोबायोग्राफी है ये अरुंधति भट्टाचार्य की autobiography, important. Next, Khadi and Village Industry Commission that is K V I C, इन्होंने लॉन्च किया है इंडिया का पहला मोबाइल हनी प्रोसेसिंग वैन। उसी में वैन में ही जो है आपका हनी प्रोसेसिंग होगा, ठीक है। एंड कितने, अ, मतलब 300 केजीज तक हनी प्रोसेस किया जा सकता है। एंड ये कौन से, अ, सिटी में हुआ है, तो गाजियाबाद में इसे यू नो लॉन्च किया गया, वी कैन से स्टार्ट किया गया। So this is the question, 50 plus questions थे। आई होप आपको पसंद आया होगा। Thanks for watching. Please like, comment, share to the friends who are preparing for MNS and if you are new to this channel subscribe to my channel. सुबह मैंने आपको एक बजट का जो वीडियो, अभी जो बजट आया है 2022, उसका भी वीडियो प्रोवाइड किया था। जिन्होंने अभी तक नहीं देखा है, लिंक डिस्क्रिप्शन में है, उस बजट वाले वीडियो को भी आप चेकआउट कर सकते हो। बहुत इन्फॉर्मेटिव वीडियो है एंड इसका पार्ट टू जल्द ही आ जाएगा। Thank you.